गर्लट प्रेंड जसलीन से रिष्टा तोड़ने के बाद अनूप जलोटा ने बतायक गुस्सा करने के ये पांच बड़े नुकसान सलमान खान के चर्चित शो बिग बॉस में इस बार सबसे चर्चित जोड़ी भजन गायक अनूप जलोटा और उनकी 37 साल छोटी गर्लट प गुस्सा करने से हमें नुकसान होता है आईए जानते हैं गुस्सा करने से हमें कौन से पांच बड़े नुकसान जहिलने पड़ सकते हैं बिग बॉस में हिस्सा लेने आई जलोटा ने बताया कि क्रोध एक पल में किसी भी व्यक्ति का भविश्य तक बनने से बिगार सकता ह क्रोध मनिश्य का विवेक और बुद्धी खा जाता है गुसेक के पीछे भले ही कोई भी कारण हो लेकिन इसका असर सिहत पर हमेशा बुरा ही पड़ता है आई ये जानते हैं गुसा करने से सिहत को कौन से बड़े नुकसान होते हैं काम करने की क्षमता प्रभावित करोध ऐसी भावना है जो जनरलाइज डे इंग डालेटी डिस्वारडर जी एडी को और ज्यादा बेगार देती है यह अवस्था किसी भी विशेक पर ज़रूरत से ज्यादा फिकर करने की वजह से पैदा होती है शोद करताओं की माने तो आज के समय में दुनिया में लाखों लोग इस आवस्था का सामना कर रहे हैं जिसकी वजह से व्यक्ति के ठीक से काम करने की क्षमता प्रभावित होती है निर्न एक्षमता कम गुसा करते समय दिमाग की निर्न लेने की ख्षमता कम हो जाती है इसलिए लोग कई बार गुश से में गलत फैसले लेने लगते हैं, जिसका नुकसान उन्हें बाद में उठाना पड़ता है दरसल गुश से में हमारे दिमाग से कुछ ऐसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो शरीर का तापमान और रक्त संचार बढ़ा देते हैं बढ़े हुए रक्त संचार के कारण दिमाग की निन अक्षमता कम हो जाती है पाचन तंत्र कमजोर लगातार क्रोध करने से व्यक्ति का पाचन तंत्र कमजोर हो जाता है जिससे इसिडिटी, कबज, भूख नहीं लगना जैसे रोग हो सकते हैं इसके आलावा क्रोध करने से नींद नहीं आती जिससे स्वास्थ पर बुरा असर होता है ब्लड प्रेशर क्रोध करने पर व्यक्ति का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है जिस से उसके दिल को नुक्सान पहुंच सकता है मन पर बुरा प्रभाव क्रोध हाने पर मस्तिश्क में ऐसे रासायनिक तत्प बनते हैं जिनका शरीर और मन पर बुरा प्रभाव पढ़ता है